बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
कन्या लग्न, मंगल के कारण यहां पर समस्या होती है। अगर मंगल ने टांग लगा दी अपनी तो आपके बने बनाए काम निश्चित रूप से बिगड़ जाएंगे, और अगर ऐसा है तो हनुमान जी की पूजा शुरू कर दीजिएगा। तुला लग्न, तुला लग्न में काम बिगाड़ता है बृहस्पति, और बृहस्पति जो यहां काम बिगाड़ता है उसे बेहतर करने के लिए भगवान शिव की पूजा करना सबसे ज्यादा अच्छा होगा। वृश्चिक लग्न, यहां पे काम बिगड़ता है बुध की वजह से, और अगर बुध की वजह से काम बिगड़ रहा है तो गणपति गजानन की पूजा करने से आपको लाभ होगा। धनु लग्न, धनु लग्न में शुक्र काम बिगाड़ता है, और अगर शुक्र काम बिगाड़ रहा है तो भगवान शिव की पूजा करने से आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। मकर लग्न, मकर लग्न में सूर्य काम बिगाड़ता है, और अगर आपका लग्न मकर लग्न है और आपका काम बिगड़ रहा है तो आप नियमित रूप से सूर्य देव की ही पूजा करिए ताकि आपका बिगड़ा हुआ काम बन जाए। कुंभ लग्न, यहां पर काम बिगड़ता है चंद्र की वजह से, चंद्रमा की वजह से। तो अगर चंद्रमा की वजह से काम बिगड़ रहा है तो भगवान शिव की पूजा करिए, आपको लाभ होगा। मीन लग्न, शुक्र की वजह से यहां काम बिगड़ जाते हैं, और अगर शुक्र की वजह से यहां काम बिगड़ रहे हैं तो भगवान शिव की पूजा करने से आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। अब कुछ काम ऐसे होते हैं जिसमें ग्रह बाधा पहुंचाते हैं। शादी के काम में कोई और ग्रह बाधा पहुंचाता है, पढ़ाई के काम में कोई और ग्रह बाधा पहुंचाता है। कौन सा ग्रह किस काम में बाधा पहुंचाता है? जैसे अगर शिक्षा संबंधी काम हो तो चंद्रमा और बुध के गड़बड़ होने से बाधा आ जाती है। चंद्रमा मनसो जायतः, मन ही गड़बड़ हो गया, बुद्धि ही गड़बड़ हो गई तो शिक्षा में बाधा आ जाएगी। career संबंधी काम, बृहस्पति और शनि career के लिए बाधा उत्पन्न करते हैं। अगर आप career संबंधी काम कर रहे हैं और बृहस्पति शनि गड़बड़ हो गए तो आपको career संबंधी काम आपका बिगड़ जाएगा। विवाह संबंधी काम, विवाह संबंधी काम शनि, राहु और केतु निश्चित रूप से बिगाड़ते हैं। शनि को ना भी माने तो राहु केतु ऐसे ग्रह हैं जो विवाह संबंधी काम को बिगाड़ देते हैं।
घर बनाने का और घर से संबंधित कोई कार्य हो, मंगल और सूर्य यहां रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और अगर मंगल सूर्य बिगड़ गए घर बनाते समय तो घर नहीं बनेगा। या घर को आप रिपेयर करवा रहे हैं, रिनोवेट करवा रहे हैं, मंगल बिगड़ गया, नहीं हो पाएगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई काम है, आपका स्वास्थ्य बड़ा अच्छा चल रहा है, अचानक से राहु टेढ़ा हो गया, सेहत बिगड़ जाएगी। अचानक से सूर्य ने राशि बदली, तबीयत खराब हो जाएगी। तो स्वास्थ्य संबंधी जो मामले हैं इनको राहु, सूर्य और चंद्र बिगाड़ते हैं। चंद्रमा जब बिगाड़ता है तो आदमी दो दिन ढाई दिन में ठीक हो जाता है, सूर्य बिगाड़ता है तो महीने भर में ठीक होता है, और राहु जब बिगाड़ता है तो कम से कम साल डेढ़ साल तक आदमी बीमारियों से जूझता चला जाता है। तो देखिए अलग-अलग ग्रह होते हैं। आपने देखा होगा कि किसी का काम बृहस्पति बिगाड़ता है, किसी का शनि बिगाड़ता है। आप हमेशा ये नहीं कह सकते कि सबका काम शनि ही बिगाड़ता है, शनि ही बुरा है।